हाई फ्रेंट्स में प्रवास दनी आप सभी को स्वागत करते हूं मेरी किचन पे आज हम बनाएंगे स्वय चंग भुर्जी मसाला मैगी यह बहुत ही टेस्टी लगती है और इसको बनाना भी बहुत ही जी है इसको बच्चे और बड़े बहुत ही पसंद करते हैं अब हम स्व इसको दरदरा सा पीस लेंगे अच्छे से नी चोट के इसको हमें दरदरा सा पीस लेना है स्वय चंग को मैंने दरदरा सा पीस लिया है अब हम हाप लस पानी को गरम करके इस मैंगों में दू मिनिट के लिए पकाना है इस तरह से मिलाते हुए उसको दू मिनिट के लिए पकाएंगे दू मिनिट के बाद हम मैगी को चन लेंगे दू मिनिट के बाद हम मैगी को चन लेते हैं मैगी को हमें 70-80% ही पकाना है अब हम अगले प्रसेस में चलते हैं अब हम पैन में डालेंगे एक चम मर्च ओयल हाप चम मर्च जीरा एक हरी मिर्च जीरा अच्छे से ही चटक लेने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक प्याज इसको मैंने चुच्छे से तुकड़ों में कटकर के रख रहे हैं डालके इसको अच्छे से मिला लेंगे क्रियास की फ्रेव को लोग फ्लेम में रख के अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा टमाटे थोड़ा सा हल्डी पाउड़े थोड़ा सा धनिया पाउड़े अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को 2-3 मिनिट तक अच्छे पी बोल देना है ग्यास की फ्लेंग को लोग फ्लेम में रख के मसाले को में 2-3 मिनिट तक अच्छे से भूल लेना है दो-3 मिनिट के बाद अब हम इसमें शुय चंग को डाल देंगे दालकर इसको अच्छे से मिलाकर इसको हमें और एक से दो मिनिट तक अच्छे से पकाएंगे अब हम इसमें 2-3 चंगमश और पाने आड़ करेंगे इसको अच्छे से मिलाकर इसको हमें और दो मिनिट के लिए पकाना है दो मिनिट के बाद अब हम इसमें बॉइल के हुए मैगी को डाल देंगे डालकर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे करेंगे अच्छी से मिला लेने के पार अब हम इसमें डाल लेंगे टमाटो सास, सोया सास, डाल के इसको हम फिट से अच्छी से मिला लेंगे अच्छी से मिला लेने के बाद यह हमारा म्यागी बनके रेड़ी है अब हम गयाप के प्रिंग को बन कर देते हैं यह हमारी स्वेय चंग बोची मसाला मैगी बनके रेड़ी है अगर आप सबको हाथ कर इसमें अच्छा लगा है तो मेरे इसमें को लाइक एंड सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले थैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो